क्या ये सबसे बेस्ट टाइम है Samsung Galaxy book बाय करने के लिए? और भाई चैनल पे ना थोड़ा महँगा मसाला ज्यादा ही होता जा रहा था, लोग कह रहे थे भैया बजट यूजर्स को आप भूल गए हो। मैंने कहा ऐसे कैसे भाई साहब, तुम प्यार इतना करते हो। और ये वाली जो Samsung Galaxy Book है ये I three वाला वेरिएंट है, यानी कि थर्टी फाइव थाउजेंड के अंडर। और जब हमने पहले Galaxy Book 4 को रिव्यू किया था ना, तो उसके अंदर हमने बोला था कि ओवर प्राइस्ड है, एंड एक्चुअली उस टाइम पे प्राइसिंग काफी ज्यादा थी। फिर हमने एक प्राइसिंग की बात भी कर दी, अगर ये इतनी हो जाए तो बढ़िया हो जाए, कुछ है। और अभी जाके प्राइसिंग बहुत ज्यादा बढ़िया हो चुकी है। एंड स्पेसिफिकली अगर इस वेरिएंट को आप देखोगे ना, ये स्टार्टिंग में forty three, forty four thousand के आसपास था, अभी ये थर्टी फोर नाइन नाइनटी का है। कार्ड ऑफर, बैंक ऑफर वगैरह मिल जाए तो, तो और ही बढ़िया बात हो जाएगी। एंड ये लैपटॉप स्टूडेंट्स, वर्किंग Professionals को टारगेट करता है, जिस टाइप के टास्क इसके अंदर आप कर सकते हो। साथ में भाई गैलेक्सी एआई, फिंगरप्रिंट सेंसर और फुल मेटल बॉडी, ये सारी चीजें थर्टी फाइव थाउजेंड के अंडर जल्दी से मिलती ही नहीं है। तो सारी चीजें डिटेल में कवर करते हैं। तुम पहली बार सब्सक्राइब मारो, मैं लैपटॉप की बात से शुरू कर लेता हूं। तो देखो डब्बा अगर आप खोलोगे ना तो अंदर से आपको एक चार्जर मिल जाएगा 45 वॉट का with C to C cable, थोड़ी बहुत पुस्तकी बातचीत मिल जाएगी और सफेद चादर में हमारा लैपटॉप मिल जाता है कुछ ऐसा सुंदर सा। और हाँ, इसके अंदर वैसे आई फाइव और आई सेवन वाला वेरिएंट भी है, I five fifty one nine ninety and I seven sixty four ninety. I seven वाले का रिव्यू है, I three वाले का कर रहे हैं, आई फाइव वाले का किसी ने तो यूट्यूब पे कर रखा होगा, देख लेना। एंड अगर भाई डिजाइन की बात करते हैं ना भाई, one of the best build मैं कह सकता हूं जिस प्राइस पॉइंट पे लैपटॉप आता है, क्योंकि भाई फुल मेटल बिल्ड है और एकदम बिल्कुल प्लेन सिंपल लुकिंग लैपटॉप है। सैमसंग की ब्रांडिंग मिलती है टॉप पे और सिल्वर कलर का लैपटॉप हमारा, और जो एजेस भी है ना हमारे कर्व टाइप के हैं, तो ऐसे कुछ चुभते भी नहीं है। और थिन एंड लाइट लैपटॉप है, वन पॉइंट फाइव फाइव केजीज इसका वेट है, क्योंकि फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस इसका साइज है। और जो थिकनेस भी है ना वो फिफ्टीन पॉइंट फोर एम एम के आसपास है। बाकी हाँ, अगर आप चार्जर भी इंक्लूड करते हो तब भी वन पॉइंट सिक्स सेवन केजीज तक ही जाता है। और जो इसका चार्जर है उससे आप लैपटॉप चार्ज करो, फोन चार्ज करो, कुछ भी चार्ज करो भाई साहब। और इसके अलावा बॉटम में हमारे को इनटेक के वेंट्स मिल जाएंगे, एग्जॉस्ट वेंट्स हमारे कुछ इधर हमारे को मिल जाते हैं, और एक हाथ से आराम से लिड इसकी ओपन हो जाती है, मैक्सिमम वन एटी डिग्रीज तक ये चला जाता है। और जो स्क्रीन वॉबल है ना वो कुछ ऐसा ज्यादा नहीं है, और बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, जैसे टॉप लिड फ्लेक्स ऐसा कुछ ज्यादा नहीं है। Keyboard फ्लेक्स हमारे को हाँ थोड़ा बहुत मिलता है, बट ओवरऑल लैपटॉप अच्छा और प्रीमियम फील होता है। अब थोड़ी तकनीकी बातें कर लेते हैं। Intel core I three thirteen fifteen U processor है इसके अंदर। थोड़ा सा यहाँ पे ना नॉलेज भी दे देता हूँ। जो यू वाले प्रोसेसर होते हैं ये लो पावर्ड प्रोसेसर होते हैं, इसके ऊपर फिर एच आता है, उसके ऊपर फिर एच एक्स आता है। एच मतलब हाई परफॉर्मेंस, एच एक्स मतलब बिल्कुल एकदम gaming laptop desktop level performance. तो जब भी प्रोसेसर खरीदो तो उसके साथ का जो भी अल्फाबेट होगा वो आपकी परफॉर्मेंस को डिस्क्राइब करेगा। और वैसे और भी बहुत सारे प्रोसेसर है, किसी में वी होता है, किसी पुरानी जनरेशन में पी भी होता है, उसके लिए चैट जीपीटी गूगल है, ज्यादा बताने लगूंगा वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और ये हमारा सिक्स कोर एट थ्रेड वाला प्रोसेसर है, आई जी पी उसके अंदर इंटेल यूएचडी ग्राफिक्स मिलता है, eight GB D D R four RAM है, four two six seven mega transfer per second speed वाली ऑन बोर्ड रैम है, आप इसको अपग्रेड नहीं कर सकते। फाइव वन टू जीबी की जेन थ्री एस एस डी इसके अंदर हमारे को मिलती है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आप देख सकते हो। और भाई दो स्लॉट्स हैं इस लैपटॉप के अंदर। यूजुअली इस टाइप के थिन एंड लाइट लैपटॉप हमारे को सिंगल ही एस एस डी का स्लॉट मिलता है, तो फ्यूचर में अपग्रेड करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और कनेक्टिविटी में wifi six and Bluetooth version five point two और एम एस ऑफिस ट्वेंटी ट्वेंटी वन भी हमारे को लैपटॉप के साथ मिलता है। That means students and working professionals, office वाले काम करने हैं, आपको टारगेट करता है। और अब थोड़ी सी परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बेंचमार्क सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के नंबर्स आप देख सकते हो। आई थ्री के हिसाब से जैसे होने चाहिए वैसे ही है। गीकबेंच सिक्स का सीपीयू बेंचमार्क और फिर ओपन सीएल भी निकाला जो इसका आईजीपीयू के लिए होता है टेन थाउजेंड के आसपास इसको निकल गया। एआई की परफॉर्मेंस के लिए गीकबेंच सिक्स का एआई बेंचमार्क निकाला और पीसी मार्क टेन जो हमारा डे टू डे टास्क और प्रोडक्टिविटी के लिए होता है फाइव थाउजेंड प्लस, जो कि अच्छा नंबर है। सिमिलरली क्रॉस मार्क का बेंचमार्क भी देख सकते हो, उसके अंदर भी प्रोडक्टिविटी, क्रिएटिविटी और रिस्पॉन्सिवनेस के नंबर्स हैं। और जिसको ये बेंचमार्क्स वगैरह समझ नहीं आया ना, ये नंबर्स कंपेयर करने के लिए हम अपनी सारी वीडियोस में सारे बेंचमार्क करते हैं। अगर आपको कंपेयर करने हो हायर इज बेटर। अब देखो यू सीरीज का प्रोसेसर है, ज्यादा पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है, पावर ड्रॉ ज्यादा नहीं करता कंपेयर टू एच सीरीज। और इसके अंदर हमारे को दो पी कोर्स मिलते हैं। तो अगर आपको डे टू डे टास्क करने हैं, जैसे हम इसके अंदर चेक कर रहे थे, बहुत सारे साइड बाय साइड टैब्स वगैरह हमने इसके अंदर खोले, बहुत सारी ऐप्स वगैरह हम खोल के देख रहे थे। एट जीबी रैम के हिसाब से काफी बढ़िया परफॉर्म कर गया था। कोडिंग अगर आपको करनी है, वेब डिजाइनिंग अगर आप करना चाहते हो, स्टूडेंट अगर आप हो, वो सब कर पाओगे। हाँ, एंड्रॉइड स्टूडियो ऐप डेवलपमेंट वगैरह उसके लिए फिर मैं आपको हाई एंड लैपटॉप रिकमेंड करूंगा। और फोटोशॉप वगैरह हमने चला के देखा इसके अंदर, वो भी काफी अच्छा चल रहा था। और टेन एटी पी एडिटिंग वगैरह अगर आपको करनी हो बेसिक एक दो लेयर वाली, जैसे बेसिक रील्स वगैरह अगर एडिट कर ली तो वो सब आप इसके ऊपर कर पाओगे। बाकी मीटिंग्स वगैरह, ऑफिस वाले काम, ऑनलाइन क्लासेस आप लेते हो, पीडीएफ्स, पढ़ाई लिखाई, वो सब टास्क ये लैपटॉप आराम से करवा देता है। और वैसे तो ये गेमिंग लैपटॉप नहीं है, बट स्टिल हम इसके अंदर कैजुअल गेमिंग वगैरह ट्राई करके देख रहे थे। जैसे वैलोरेंट ट्राई किया, हाँ सिक्सटी हर्ट्ज वाला पैनल है इसके अंदर, एफपीएस काफी ज्यादा आ रहे हैं। आपको एक्सटर्नली अगर मॉनिटर पे लगा के खेलना हो तो हाँ आराम से इसके अंदर वन थर्टी, वन फोर्टी एफपीएस आप निकाल सकते हो। उसके बाद फिर मैं सी एस टू भी ट्राई करके देख रहा था। सी एस टू काफी यार ग्राफिकली हैवी गेम हो चुका है। टेन एटी पी लो सेटिंग्स पे भी ना फोर्टी, फोर्टी फाइव एफपीएस ही मुश्किल से निकाल पा रहा था, किसी किसी जगह तो उससे भी ज्यादा कम। तो सेवन ट्वेंटी पी वगैरह पे अगर चाहो तो आप खेल सकते हो कैजुअली। एंड उसके बाद G T A five enhanced edition भी हमने ट्राई किया, मिनिमम सेटिंग्स टेन एटी पी रखा, मुश्किल से थर्टी एफपीएस ये निकाल के देगा। अगर आप सेवन ट्वेंटी पी पे करोगे तो डेफिनेटली आप थोड़े से बेटर एफपीएस निकाल सकते हो। तो गेमिंग के लिए लैपटॉप नहीं है, बट आप कैजुअली कभी कभी कुछ थोड़ा बहुत खेलना तो आप खेल पाओगे। और बाय टाइम सैमसंग ने अपना इकोसिस्टम सबसे बढ़िया इंप्रूव करा है। और Samsung Ecosystem के अगर आपको फायदे उठाने हैं तो गैलेक्सी बुक के साथ ना बहुत सीमलेसली काम करता है, क्योंकि उसके अंदर क्या होता है ना, सेम सैमसंग का अकाउंट आपको सारे सैमसंग डिवाइसेस पे लॉगिन करना होता है। उसमें फिर क्लिपबोर्ड फीचर भी आप चला सकते हो, क्विक शेयर कर सकते हो डेटा वगैरह शेयर करने के लिए। अगर आपके पास सैमसंग का टैबलेट है तो उसको आप सेकंड स्क्रीन की तरीके से यूज भी कर सकते हो। सैमसंग मल्टी कंट्रोल भी मिलता है, जिसमें सिंगल कीबोर्ड माउस आप डिफरेंट डिवाइसेस पे यूज कर पाओगे और सीमलेसली अपनी फाइल्स और डॉक्यूमेंट्स भी ट्रांसफर कर सकते हो एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में। एंड स्टोरेज शेयर भी हो जाती है, आप अपनी स्टोरेज एक्सेस कर सकते हो फोन या टैबलेट की थ्रू योर लैपटॉप। और इसके अंदर आपको एक फोन ऐप भी मिल जाती है जिसमें आप अपने लैपटॉप से ही फोन कॉल्स वगैरह भी कर सकते हो, कॉल पिक वगैरह भी कर सकते हो। Samsung Ecosystem के बारे में हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, आप ये वाली वीडियो देख लेना, आपको थोड़ा और डिटेल में पता लग जाएगा। और गैलेक्सी बुक में सैमसंग के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मैं एक्सपीरियंस करके देख रहा था, जैसे आप एफ एन प्लस एफ दबाओगे ना तो क्विक सर्च हो जाता है, काफी फास्ट और बढ़िया प्रॉपर सर्च रिजल्ट्स हमारे को मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं किसी एक्सटेंशन का नाम डालता हूँ और डॉट टी एक्स डालता हूँ तो सारी टेक्स्ट फाइल्स मिल जाती है हमारे को वहां पे। और इसके अंदर बिक्सबी भी हमारे को मिलता है, कंट्रोल शिफ्ट बी अगर हम दबाते हैं जो उसकी हॉट की है तो उसको आप पूछ सकते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है, कोई न्यू नोट वगैरह बनाना है, या अगर आपके पास सैमसंग के डिवाइसेस है तो स्मार्ट थिंग से आप उसको कंट्रोल भी कर सकते हो। और बिक्सबी से क्या करें, ऐप भी लॉन्च करवा सकते हो। एंड इसके अंदर विंडोज के स्टूडियो इफेक्ट्स तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे स्टूडियो मोड करके एक फीचर मिलता है कैमरा ऐप के अंदर, जिसके अंदर आप इफेक्ट्स चेंज कर सकते हो, लाइक बैकग्राउंड इफेक्ट्स वगैरह हो गए। उसके अलावा ऑटो फ्रेमिंग भी है इसके अंदर। और अगर लैपटॉप के कैमरा से मजा नहीं आ रहा तो आप अपना सैमसंग फोन भी कनेक्ट कर सकते हो एंड उसको भी एज अ वेबकैम यूज कर सकते हो।
हाई क्वालिटी मीटिंग्स। और एआई सेलेक्ट मिलता है, something like circle to search. Windows के कोपायलट प्लस पीसीज में आता है वैसे वो, लेकिन सैमसंग का अपना एआई सेलेक्ट है। स्क्रीन पे ऑनगोइंग कोई भी इमेज हो उसको आप सर्च कर सकते हो, कोई टेक्स्ट लिखा उसको सर्च कर सकते हो, किसी भी इमेज में से टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हो। एंड इसके अलावा बहुत सारे फीचर्स है, like live wallpaper, Samsung flow भी है। एंड ये सारी चीजें साइमल्टेनियसली अगर आप यूज भी करते हो ना, तो ये I three होते हुए भी काफी एफिशिएंटली उसको हैंडल भी कर रहा था। प्रोबेबली ऑप्टिमाइजेशन बेटर हो। और सैमसंग का अपना वीडियो एडिटर सॉफ्टवेयर भी है जो मैं यूज करके देख रहा था, सैमसंग स्टूडियो करके। सो अपने फोन से रिकॉर्ड कर सकते हो एंड उसमें बेसिक एडिट्स वगैरह आप चाहो तो कर सकते हो। और हाँ, गैलेक्सी बड्स ऑटो स्विच, इसमें आप लैपटॉप और फोन के बीच में आपके बड्स ऑटो स्विच हो जाते हैं। ये हमने इकोसिस्टम वाली वीडियो में दिखाया था। अब आ जाते हैं ports. Thin and light laptop होते हुए भी Ports में कोई कमी नहीं है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में 3.2 जेन 2 टाइप सी पोर्ट मिलता है, जिससे Display आउटपुट भी ले सकते हो आप। डीपी 1.4 यानी कि फोर के टू फोर्टी हर्ट्ज तक जा रहा था। पावर डिलीवरी को भी सपोर्ट करता है, वही मैक्सिमम 45 वॉट और फास्ट स्पीड डेटा ट्रांसफर तो हो ही जाएगा। साथ में आरजे फोर्टी फाइव लैन पोर्ट भी है, एचडीएमआई पोर्ट भी मिल जाएगा। वर्जन का समझ नहीं आया, फोर के सिक्सटी हर्ट्ज तक मैक्सिमम जा रहा था एंड टेन एटी पी वन ट्वेंटी तक। USB 3.2 gen 1 type A port, USB 3.2 gen 2 type C port, इसकी भी सेम स्पेक्स मिलती है हमारे को, वही display output, power delivery and fast data transfer. और राइट साइड में Kensington lock, 3.2 gen 1 type A port, headphone mic jack का कॉम्बो और माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट भी। वन टीबी तक का कार्ड चलाया था, आराम से चल रहा था। तो ये स्टोरेज एक्सपेंशन में भी बहुत काम आता है एंड स्टोरेज के मामले में नो डिसअपॉइंटमेंट। और फुल साइज के Keyboard के साथ आता है बिकॉज 15.6 इंचेस का लैपटॉप है और काफी लो प्रोफाइल Keyboard है, फ्लैट कीज है, टाइपिंग एक्सपीरियंस बढ़िया रहता है। और नमपैड के ऊपर राइट की कॉर्नर की जो की है, ये हमारा फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर है, यानी कि विंडोज हेलो का सपोर्ट हो गया और भाई बढ़िया काम करता है, हाथ लगाते एकदम लॉगिन हो जाता है लैपटॉप। और कीज काफी अच्छी खासी बड़ी है, तो टाइपिंग एक्सपीरियंस बढ़िया रहता है। अगर स्टूडेंट जैसे कोडिंग वगैरह अगर आप करते हो। एरो कीज मुझे पर्सनली थोड़ी सी छोटी लगी। बाकी जो Trackpad का साइज है वो भी अच्छा खासा बड़ा हमारे को मिलता है एंड काफी प्रीमियम फील देता है और फुली क्लिकेबल है, मल्टी जेस्चर वगैरह को सपोर्ट करता ही है। और फिर आ जाती है Display 15.6 इंचेस की 1080p 16:9 वाली Display है, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, बेसिक कलर गैमेट मिलता है विच इज 44% NTSC, 63% sRGB और ब्राइटनेस 300 निट्स के आसपास निकल गई। एंड जिस प्राइस पॉइंट पे लैपटॉप है इस प्राइस पॉइंट पे बेसिक Display ही हमारे को मिलती है। किसी को अगर नहीं पता ना ये एस आर जी बी और ब्राइटनेस निट्स वगैरह, तो बेसिकली होता क्या है, एक कलर एक्यूरेट डिस्प्लेज होती है जिसके अंदर हमारे को एस आर जी बी वैल्यू और एनटीएससी वैल्यू और DCI-P3 वैल्यू ज्यादा मिलती है। उसके अंदर कलर ग्रेडिंग वाले टास्क, ज्यादा बेटर कलर प्रोडक्शन वो सब मिलता है, बट ऑब्वियसली वो महंगे लैपटॉप्स में आती है। अगर आपको कंपेयर करना हो ना, एक प्रो टिप, ऑफलाइन स्टोर पे जाओ और दो लैपटॉप्स को कंपेयर करके देखो। बाकी इस लैपटॉप के अंदर आपको मूवीज वगैरह देखनी हो, डे टू डे टास्क करनी हो, इसकी Display एसेस डिसअपॉइंट तो हमारे को नहीं करती। और इसके अंदर हमारे को Display मोड्स भी मिलते हैं, डायनामिक, स्टैंडर्ड वगैरह, जिसमें आप अपने यूज केस के हिसाब से चेंज कर सकते हो।
और ये इसका वेबकैम है और माइक भी लैपटॉप का यूज हो रहा है। सेवन ट्वेंटी पी थर्टी एफपीएस वाला वेबकैम है, बट जो थर्टी एफपीएस है वो प्रॉपर थर्टी एफपीएस है। अगर आप मूवमेंट वगैरह मोशन वगैरह देखोगे। बाकी लाइट कंट्रोल अच्छा है, कोई भी ओवर एक्सपोजर वगैरह नहीं हो रहा। एंड कैसी लगी क्वालिटी बताओ जरा कमेंट करके।
दो दो वॉट के दो स्पीकर है डाउन फायरिंग वाले, और मैंने ना वॉटेज को अब सीरियसली लेना बंद कर दिया क्योंकि ब्रांड्स कुछ भी मेंशन करते हैं फिर उतना आउटपुट नहीं मिलता, बट इसका आउटपुट अच्छा है। अगर फ्लैट सरफेस पर रख के यूज करोगे तो बढ़िया आउटपुट आपको मिलेगा। साथ में डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, डॉल्बी एक्सेस की ऐप में जाके आप कस्टमाइज वगैरह भी कर सकते हो, डिफरेंट ईक्यू प्रीसेट्स वगैरह मिल जाते हैं हमारे को। बट ओवरऑल Speakers इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से बढ़िया है। और इस लैपटॉप में 54 वॉट आवर की Battery मिलती है। हम टेस्ट करके देख रहे थे, बेस्ट पावर एफिशिएंसी मोड लगा दिया था हमने विंडोज में, और सैमसंग का क्वाइट मोड हमने सेट कर दिया था इसके अंदर। कीबोर्ड बैकलिट ऑफ, स्पीकर की वॉल्यूम 100% थी, स्क्रीन ब्राइटनेस 50% और ऑफिस वाले काम पावर पॉइंट, एक्सेल, वर्ड, आउटलुक वगैरह चला दिया। बैकग्राउंड में गाने चला के छोड़ दिए, यूट्यूब पे प्लेबैक वगैरह चली रहा था, इंटरनेट हमारा कनेक्टेड था। तो फाइव आवर टेन मिनट्स के आसपास हमारे को बैकअप मिला। बाकी आपके यूसेज पे डिपेंड कर सकता है, जिस तरीके से हमने यूज करा, अगर इससे भी और ज्यादा एफिशिएंटली यूज करोगे तो आराम से एट टू नाइन आवर्स तक का बैकअप आप निकाल सकते हो, क्योंकि यू सीरीज का प्रोसेसर है, ज्यादा पावर ड्रॉ ही नहीं करता। और इसका जो 45 वॉट का चार्जर आता है उससे लैपटॉप को फुल चार्ज करने में टू आवर्स फिफ्टीन मिनट्स के आसपास हमारे को लगता है। और 45 वॉट इतना कॉमन है ना, कोई भी फोन का चार्जर यूज कर लो, कोई भी पावर बैंक आप यूज कर लो लैपटॉप को भाई चार्ज करने के लिए या ऑन द गो चलाने के लिए, तो ट्रैवलिंग के लिए बहुत बढ़िया अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो तो। तो ये था Samsung Galaxy Book 4 का पूरा रिव्यू। I three वाला ये वेरिएंट है एंड मेरे हिसाब से जो अभी प्राइसिंग है इसकी अंडर 35,000, एक स्टूडेंट, एक वर्किंग प्रोफेशनल या किसी को भी एक एंट्री लेवल लैपटॉप लेना है, इससे नीचे जाने के लिए तो मैं हमेशा मना करता हूँ। सेलरॉन वगैरह आते हैं और जिस प्राइस पे आता है, फुल मेटल बॉडी भाई, सारे रिक्वायर्ड Ports, फिंगरप्रिंट सेंसर, और 35,000 तो अभी है, इसके ऊपर कार्ड ऑफर, बैंक ऑफर भी अगर कुछ होगा तो देख लेना। दिवाली चल रही है तो कोई सेल वेल तो चली रही होगी। तो आपके क्या थॉट्स है Samsung Galaxy Book 4 के बारे में? आप कौन सा गैलेक्सी बुक यूज कर रहे हो, कौन सा लैपटॉप यूज कर रहे हो, और थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास और कोई लैपटॉप किसी के साथ कंपैरिजन कुछ भी चाहिए कमेंट सेक्शन में बता दो, और अपने थॉट्स भी शेयर करना इस लैपटॉप के बारे में। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।